और अगर मोका मिल रहा है और वो लगवाने जा रहा है और कुछ सवाल दिमाग में है डाउट दिमाग में है तो उसको डाउट क्लियर करके जाना है कल एक बात और आपको बता हूँ याद रखिएगा कि दवा जब कोई दवा आप अंदर लेते हो तो वो किस वे में काम करती है पता है अगर आप दिमाग से सोचों आप एक बात बताता हूँ एक एक सची घटना बताता हूँ आपको उसके बाद आम लोग आगे चलेंगे देखे एक किसी नद दो लोगों को बुखार हो गया अब एक बंदे को तो रियल दवाई दी गई फीवर को ठीक करने के पर उसको कहा गया कि कोई पक्का नहीं है कि इससे ठीक हो जाएगी उसको यह दिया गया और उसके अंदर दिमाग में डाउट भी डाल दिया गया समझो उसको fever की दवाई दी गई और उसके दिमाग में doubt डाल दिया गया कि भाया पक्का नहीं तरह fever ठीक हो जाए दूसरे बंदे को fever की दवाई दी ही नहीं गई उसको ऐसी random गोली दे दी बले ये चूसने की गोली भाया चूसो और उसको बोला इसे 100% आपका fever ठीक हो जाएगा आप बिलीव करेंगे कि 5 दिन बाद जिसको random दवाई दी गई थी उसका fever ठीक हो गया लेकिन जिसको real दवाई दी गई थी उसका fever ठीक ही नहीं हुआ इसका मतलब कोई भी vaccine या दवाई के साथ एक चीज ओर जुड़ी हुई है वो है आपका positive thought process अगर आप यकीन करोगे कि ये मुझे पूरी तरह से ठीक कर देगी तो वो पक्का काम करेगी तो इसलिए vaccine लगाने से पहले आपको भरोसा होना चाहिए जो की भरोसा है ही नहीं अगर आपका भरोसा डगमगाया हुआ है तो आप मान के चलिए आपकी body का immunity system उसको positive way में respond करेगा ही नहीं इस चीज को हमें समझने की जरूरत है इसलिए जब भी मैं vaccine लगवाने जाओ मैंने विश्वास कर लिया मेरा number आ गया है मैं vaccine लगवाने जा रहा हूँ जब भी मैं vaccine लगवाने जाओ मैं positive thought process के साथ जाओ क्योंकि अब मैं vaccine लगवाने जा रहा हूँ मुझे कुछ नहीं होगा corona मेरा कुछ नहीं बिगाड़ पाएगा क्योंकि यह positivity आप मानें नहीं मानें आपके surrounding energy होती है औरा होता है science भी इस पे believe करता है और अगर आप positive thought process के साथ vaccine लगवाने जाएंगे तो आपको कुछ भी नहीं होगा आप corona से बच भी जाएंगे